Hi friends and welcome back to your own YouTube channel Job Detector दोस्तों जो आज का हमारा वीडियो है वो टाटा स्टील AET का जो हमारा अपकमिंग एक्जाम होने वाला है उसमें आज हम मैट्स की वीडियो लेकर आ है तो चलिए बरते हमारे पहले क्वेशन की तरफ देखे आज का हमारा पहला क्वेशन क्या है यह जो आज का हमारा वीडियो है दोस्तों यह पाई चार्ट के उपर है ठीक है पाई चार्ट के क्वेशन सम लेकर आएं तो देखे पहला क्वेशन क्या है क्या बोल रहा है यह पे पाई चार्ट है हमें क्या दिखा रहे है डिफरेंट के हार और एक दिन में Have a और चार्ट है यह ईपकी द्वर्स का दिखा रहा है 124 विशार्स क्या Bay इंडट है श्योप म दोस्तों यह Saulson 003 ऐस्ग आए क्मों क्योंस्ताइख अ 10 percent grapes 25 percent apple 15 percent orange and 20 percent other fruits तो देखते इससे related हमारा questions क्या पूछ रहे हैं देखें क्या दिया है if a total of 1200 kg of fruits were sold in a day calculate the amount of banana in kg बोल रहे हैं एक दिन में अगर आप 1200 fruits sell कर रहें एक दिन अगर आप 1200 fruits sell कर रहे हैं तो आप आपको बताना है कि आप कितना amount of banana sold के होंगे कितना amount of banana sold के क्वेशन क्लियर है दोस्तों question क्लियर है एक दिन में हमारा कितना केजी बनाना कितना केजी of fruits अपर से दोस्तों टोड हमारे टोटल आप का उस पर्टिक्टोलर डे में अमारा जो फूर्ट से ओल्ड हुआ उसमें माला ना कितना पर्सेंट ए तो बैनाना हमारा हमारा थर्टी परसेंट है थेकर चलिए देखते हैं है आ बनाना हमारा 30 पशेंंट है 1600 अमाम्ट्स ऑंट्स ऊप्र फू तौतल फ्रूट कितना स्री वह तो त्वल्य केजी उप्षिन्टे ऑफ पर्संटेज ऑफ बनाना कितना सोल्ड है पर्संटेज ऑफ बनाना जो हवा है 30% हुआ है अब हमें क्या निकालना है amount of banana amount of banana क्या निकालेंगे जितना भी fruit sell हुआ था उसका 30% that means उसका 30% 12,3 is a 360 360 kg total हमारा amount of banana कितना sold हुआ है 360 kg चलिए next question का है उसी से related देखते हैं find the difference between sales of grapes and oranges find the difference between these sales of grapes and oranges सबसे पहले हममारा देखेंगे कि grapes और oranges में कितना का difference है 5% का difference है हमें क्या निकालना है amount of sales difference निकालना है इन दोनों के बीच में तो हम डाइर्श क्या कर सकते है जो हमारा यहाँ 1200 kg था उसका 5% निकाल देंगे 1200 into 5 by 100 that means 60 kg 60 kg जो हो जाएगा वो हमारा difference हो जाएगा यह तो हमारा time taking मतलब time saving है एक और दूसरे तरीका से हम बदा सकते हैं कैसे बना सकते हैं पहले हम 1200 का 15% निकाल देंगे दोस्तों फिर 1200 का 10% निकाल देंगे दोनों का हम लोग में difference कर देंगे that will be our difference between the amount of sales between grapes and oranges बट हमें time भी तो safe करना alternative तो हम यह पर direct अपना subtract करके उतना जितना भी हमारा difference रहेगा वह हमारा percentage difference भी आगा 1200 का 5% निकाल देंगे that is 60 kg नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेशन क्या calculate the central angle for others central angle for others यह जो others है हमारा 20% इसका central angle निकालना है तो central angle कैसे निकालेंगे दोस्तों सबसे पहले हमारा fruits देखते है fruits देखिए other का हमारा कितना percent 20% था तो 1200 का हमारा यह जो 1200 पर हमारा angle कितना बन रहा था 360 डिग्री आंगल बन रहा था एक एक kg में कितना बनेगा हमारा 360 by 1200 हमें actual में कितना निकालना है 240 kg का निकालना into 240 इसे जब आप calculate करेंगे दोस्तों इसे जब आप calculate करेंगे 72 that is 72 डिग्री आ जाएगा central angle for other जो के हमारा 20 परसेंट था पूरे पाइचार्ट का तो उसका central angle कितना बन गया central angle बन गया हमारा 72 डिग्री चलिए next question in a summer a survey was conducted amount 400 people summer में एक survey किया गया है जिसमें हमारा 400 people का conduct किया गया था उसमें उन लोगों का अलग अलग जो फेवरेट वेवरेजर होते हैं वह उसका पाइचार्ट यहां पर कंड़क किया गया तो देखिए क्या थी फॉलिंग पाइचार्ट शोउज दी डाटा cold coffee कितने है हमारे ice tea cold drinks coffee tea ठीक है अब हमारा इससे related questions किया है questions पहले देखते हैं तो how many people like tea तो सबसे पहले देखिए हमारा tea कितना परसंट था ती है हमारा 56% और हमारे total number of peoples कितने है total number of peoples तो हमारे 400 है total number of peoples हमारे कितने देखिए तो 400 people का सर्वे किया गया था हमें क्या निकालना है the number of people who like tea that means 400 का 56% निकाल देंगे 400 का हमारा 56% जो होगा उतने number of people ही tea like करते है तो ये 00 हमारा cancel out हो गया 56 into 4 56 into 4 हमारा 224 that means out of 400 only 224 people like tea कोई confusion है इस question में चलिया next how many more people like coffee than cold coffee अब यहां पर questions क्या पूछा है यहां पर question पूछा how many more people like coffee than cold coffee coffee कितने है 24 और cold coffee कितना है 12 तो मतलब 12% जादा है indirectly हमारा जो previous questions में भी था आप individual 24% of 400 निकाल लीजे दोस्तों और 12% of 400 इन दोनों का जो difference होगा that will be the more number of people who like coffee but हम इस alternative में time जो save करना है इसमें हम क्या करते है direct जो हमारा difference है 12% तो हमारा 12% ही निकाल लेते हैं that means 12 by 100 into 400 48 48 people like 48 people like 48 people like more coffee as compared to cold coffee चलिया next question क्या है what is the total central angle for ice tea and cold drinks ice tea का हमारा central angle और cold drinks का central angle निकालना है ice tea हमारा कितना है 6% है तो सबसे पहले हम हमारा 400 का 6% निकालेंगे 400 का 6% that means 24 people है ice tea में और हमें किसका निकालना है cold coffee का निकालना है cold drinks का निकालना है cold drinks is 2% तो 2% हम पहले निकाल लेते हैं 400 का 2% that means 8 यहां पे 8 लोग है और यहां पे 24 लोग है अब हमें क्या पुछ रहे है central angle निकालना है यह आप लोग ध्यान में रखेगा कि ice tea का हमारा 24 people है और cold drinks में हमारे 8 people है हमें क्या निकालना है central angle for ice tea that means 400 people जो थे वो total 360 degree occupy किये थे हमें किसका निकालना है सबसे पहले हमें निकालना है 24 का जो की ice थे हमारे इंटो 24 इसको जब हम solve करेंगे इसको जब हम solve करेंगे इसको जब हम solve करेंगे तो हमारे कितना है बताइए 00 12 25 18 18 into 12 divided 5 5 that means 21.6 21.6 degree आएगा ice tea का और next हमें क्या निकालना है cold rings का cold rings का हमारे कितना था 8 8 people थे ना that means 8 by 400 into 360 इसे जब हम cut cut करेंगे 5 that means 7.2 cold ring का जगा हमारे 7.2 और ice tea का जगा 21.6 degree कोई confusion है इस question में चलिए next question the monthly expenditures of two companies A and B's are 90 lakh and 95 lakhs respectively company A का कितना है 90 lakh और company B का कितना है 95 lakh हमें क्या दिया है calling pie chart shows their monthly expenses for various sections यह जो pie chart दिया हुए company A and company B का वो उन्हों का monthly expenses दिया हुए different sections में जैसे transportation में machinery, raw materials, tax, employees में वो कितने percent खर्चा करते हैं उसका हमारा pie chart यहां पर drawn out करके दिया हुए हमें अब question से देखना है कि हमें क्या पूछा है company A का हमारे यह pie chart रहा दोस्तों और यह हमारा company B का रहा हुए first question क्या है how much more company B spends on employees than company A तो देखिए how much more पूछ रहा हुए how much more तो यहां पर हमारा यह 30% है हमें पता है कि हमारा company A में कितने लोग है company A में हमारे 90 लाक्स है ठीक है तो 90 लाक्स का 30% सबसे पहले हम निकाल लेंगे 90 लाक्स का निकाल लेंगे दोस्तों का 30% 27 12345 यह हमारा आ गया company A के employees और company B का इंप्लोई भी हम इसी तरह निकाल सकते है that means 34% of 95 34% of हमारा 95 क्योंकि company B में हमारे कितने लोग है company B में हमारे 95 लोग 95 लाक्स है तो इंडिवीज्वल निकाल के उन दोनों का जो हम डिफरेंसे कर देंगे इसको आप सॉल्व करके इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए चलिए दूसरा question क्या है how much more company B spends on raw materials than company A तो company A में हमारा कितना था 90 लाक्स था रो में हम कितना परसंट खर्च कर रहें 18% तो हम 18% of 90 लाक्स हम कैलकुलेट कर देंगे 90 लाक का 18% निकालेंगे company A के लिए और company B के लिए हमारा कितना raw material में 19 है तो हम हमारा यहां 95 लाक्स का 19% निकालेंगे जो difference होगा that will be my answer question no.3 का जो हमारा दो questions है questions 1 and question 2 question 1 क्या था how much more company B spends on employed than company A and second question है how much more company B spends on raw material निकालना है as compared to company A इन दोनों का आप लोगा answer comment box में comment कीचे दोस्तों हमारे चैनल को like करे subscribe करें अपने friends के साथ जादर से जादर share करें description में आपको हमारा telegram का link मिल जागा वहां से आप हमारे group में join हो सकते थैंक यू